है कि आपकी यूपीपीसीएस की जो वैकेंसीज निकली हुई हैं उनमें ओवरऑल पोस्ट कितनी है, आपको पता भी है। हमारे कुछ छोटे छोटे सेशंस होते हैं जिससे कि किसी बच्चों को उतनी ही जानकारी चाहिए तो वो वहीं से काट के प्राप्त कर सकता है। ठीक है, मैं आपको कुछ चीज़ें और भी बताने वाला हूँ। मैंने कुछ जो हमारे सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनसे बात की है, जल्दी मैं उनके इंटरव्यू भी आप तक पहुँचाऊँगा। ओके, अगर मैं आपको मैं आपको नॉर्मली वहाँ पर ले चलता हूँ कि क्या इसका प्रोसीजर है, कितनी क्या वैकेंसीज है, डायरेक्ट मैं यहीं पर लेता हूँ। आपको बताया कि आपके यूपी जो पीएससी है, ठीक है, उनकी जो टोटल 268 पोस्ट हैं, इनमें दो पोस्ट ऐसी हैं जहां पर बीएससी अलाउ है। एक हमारी dho की पोस्ट है, ठीक है, और एक फूड साइंस की पोस्ट है। ठीक है, फूड साइंस में आप dho में आपने अगर बीएससी एग्रीकल्चर कर रखा है, हॉर्टिकल्चर कर रखा है, एलिजिबल है। फूड साइंस में आपने फूड साइंस से कर रखा है। इनके अलावा जितनी भी पोस्ट है सब में एमएससी एग्रीकल्चर या मतलब एमएससी पर अलग अलग एग्रीकल्चर, बॉटनी, केमिस्ट्री का अलग अलग देख रखा है। ठीक है, जल्दी से मैं पोस्ट बताता हूँ, फिर मैं आपको कुछ बातें और बताऊंगा, जरूरी है। मैंने यहाँ पर लिख के भी रखा हुआ है। देखो, आपको बताया कि dho की तीन पोस्टेस हैं, आपको ये बात क्लियर भी है। जनरल की कोई पोस्ट नहीं है, ईडब्ल्यूएस की एक है, एक ईडब्ल्यूएस है, एक आपकी एससी है, एक आपकी ओबीसी की पोस्ट है। ठीक है, जनरली का देखेंगे तो फूड प्रोसेसिंग जो ऑफिसर है उसकी एक ही पोस्ट है, मतलब बीएससी के लिए यही दो पोस्ट मेनली देखी जाती है। कल फिर मैं और भी बातचीत करूंगा, कल मेरा साथ में सेशन भी लगा हुआ है। अगर मैं नॉर्मल देखता हूँ तो ये तीन और चार पोस्ट ऐसी हैं, मतलब टोटल चार पोस्ट हो गई जो हमारे किसके लिए है, जिन्होंने बीएससी एग्रीकल्चर कर रखा है, मतलब बीएससी एग्रीकल्चर तीन के लिए और नॉर्मल हमारी एक पोस्ट फूड साइंस के लिए होगी। इसके अलावा अगर मैं देखूं, ठीक है, थोड़ा सा इसको सही करना पड़ेगा, एक मिनट, हाँ, इसके अलावा अगर मैं देखूं, अब ठीक है, ठीक है, अब ठीक है, तो यहाँ पे कितनी थी बेटा, ये हमारी एक थी। ओके, इसके अलावा अगर देखते हैं तो यहाँ पर कुछ पोस्टर्स और हैं जो पता होनी चाहिए। यहाँ पर केमिस्ट्री के लिए यूपी एग्रीकल्चर सर्विस में जो पोस्ट थी उसकी कितनी पोस्ट है, तो केमिस्ट्री के लिए यहाँ पर 22 पोस्ट है, टोटल 22 पोस्ट है। बॉटनी के लिए कितनी पोस्ट है, तो बॉटनी के लिए भी आपने चेक किया होगा, ठीक है, कि बॉटनी के लिए कितनी पोस्ट है, तो 11 पोस्ट हैं बॉटनी के लिए। एग्रोनॉमी के लिए जो नॉर्मल देखा जाए तो एग्रोनॉमी के लिए पोस्ट कितनी है, तो 13 पोस्ट जो है वो एग्रोनॉमी के लिए है। डेवलपमेंट के लिए पोस्ट कितनी है, ठीक है, डेवलपमेंट के लिए जो पोस्ट है, इसके अलावा आपने देखा होगा कि प्लांट प्रोटेक्शन की, प्लांट प्रोटेक्शन की पोस्ट भी आई है और डेवलपमेंट की भी आई है। ठीक है, मैं चेक भी कर लेता हूँ साथ साथ में। ठीक है, हाँ, डेवलपमेंट के लिए जो पोस्ट है वो कितनी है, थर्टी फोर पोस्ट है। कैसी है, थर्टी फोर, थर्टी फोर पोस्ट है। थोड़ा सा आगे और बढ़ूंगा मैं तो यहाँ पर प्लांट प्रोटेक्शन, बिल्कुल सही, ये भूलना नहीं चाहिए। प्लांट प्रोटेक्शन कितनी है बेटा, छत्तीस पोस्ट है। ठीक है, ये तो हो गई कौन सी, जो ग्रुप बी की या ग्रेड टू की है। अब बारी आती है sta की जो ग्रेड वन की पोस्ट है वो, वो कितनी कितनी है, ध्यान रखिए।
ग्रेड वन में अगर सबसे पहले देखेंगे तो हमारे पास आता है कौन सा, एग्रोनॉमी डिपार्टमेंट, ठीक है, आता है भैया एग्रोनॉमी डिपार्टमेंट आता है। और एग्रोनॉमी की यहाँ पर ग्रेड वन में कितनी, ग्रेड ए में कितनी पोस्ट है, छः पोस्ट है, ठीक है। बॉटनी की अगर बात करेंगे तो ग्रेड ए में जो बॉटनी की पोस्ट है उनको कैसे विभाजित किया गया है, वो किया गया है तीन पोस्ट के रूप में। क्या किया है, तीन पोस्ट जो है बॉटनी की है। प्लांट प्रोटेक्शन की मैक्सिमम अट्ठानवे पोस्ट है, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। 98 पोस्ट है प्लांट प्रोटेक्शन की, मतलब प्लांट प्रोटेक्शन अगर कर रखा है ना तो फिर बल्ले बल्ले हो जाएगी आपकी, ठीक है। केमिस्ट्री की आपकी 20 पोस्ट है यहाँ और लगभग डेवलपमेंट की 21 पोस्ट है, ठीक है। और ये टोटल आंकड़ा आपका दो सौ अड़सठ के आसपास बैठता है जाके, ठीक है। ये तो आपको जानकारी मैंने पहले भी दी थी, ठीक है, पता भी है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि अब इन पोस्ट के लिए जो सिलेबस का क्राइटेरिया है वो क्या-क्या रहने वाला है, आपको पूरा सिलेबस भी अपडेट किया गया है, नहीं तो कल मेरे सात बजे सेशन भी है, मैं आपको हम बताने वाला हूँ। ध्यान ये रखना है कि देखो इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो क्या है वो आपको बताना चाहिए। सबसे पहले आपको बताया कि dho में भाई हम लोग क्या देखते हैं कि dho में हमारा एक प्री होगा, ठीक है, मेंस होगा और एक इंटरव्यू होगा, ठीक है। क्या होगा, एक इंटरव्यू होगा, है ना, सिंपल सी बात है। अब देखो बाकी किसी में इंटरव्यू है नहीं, तो एक अच्छी बात यह है कि जो dho में जा रहे हैं उन्हीं के इंटरव्यू है और बाकी किसी का इंटरव्यू है नहीं। तो प्री की अगर बात करेंगे तो प्री का पैटर्न सबका सेम रहने वाला है। आपको पता है कि प्री के पैटर्न में 120 क्वेश्चन आने हैं, जिसमें 80 क्वेश्चन एग्रीकल्चर और 40 क्वेश्चन जो है वो किसके हैं, जीके जीएस के रहने वाले हैं, ठीक है। ये 80 किसके हैं, एग्रीकल्चर के हैं, और ये 40 जीके जीएस के प्रश्न रहने वाले हैं, ठीक है। एक और चीज ध्यान रखिएगा, इसमें जो आपको आ, वो मिलने वाला है, यानी कि एक क्वेश्चन के <coughs> आपको 2.5 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, लेकिन निगेटिव मार्किंग भी होती है। नेगेटिव मार्किंग के हिसाब से, ठीक है, आपकी वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि लगभग पॉइंट एट टू नंबर आपका कटेगा अगर गलत होता है तो। ध्यान ये रखना कि वन टू पॉइंट फाइव नंबर मिलेंगे तो, पर अगर गलत हुआ तो वन बाई थ्री की है, वन बाई फोर की नहीं है। मतलब पिछली बार वन बाई थ्री की ही थी, इस बार भी वही फॉलो की जाएगी, ठीक है। मेंस की बात करेंगे तो मेंस जो है थोड़ा अलग अलग फॉर्मेट में डिवाइड होगा। मेंस के तीन फॉर्मेट में मेंस आपका डिवाइड हो रहा है, आपको भी बात पता होनी चाहिए। वो तीन फॉर्मेट कौन कौन से, जैसे कि आपको पता है कि 50 नंबर का आपका हिंदी होने वाला है और हिंदी में दो फॉर्मेट डिवाइड हो रहे हैं, 25 और 25 के। 25 का आपका व्याकरण और 25 का आपका निबंध है। निबंध जो आपको लिखना है जो, ठीक है, वो 500 वर्ड्स में लिखना है, 500 वर्ड्स में आपको निबंध लिखना है। क्लियर हो गई बात। अच्छा, सेकंड अगर मैं देखूंगा सेकंड वाला तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, एक मिनट ये क्या ही हो जाता है, हाँ, सेकंड अगर मैं देखूंगा तो ध्यान रखिएगा, मेंस में अगर देखेंगे तो मेंस का ये पॉइंट हो गया पहला हिंदी वाला, दूसरा आता है जीके जीएस। जीके जीएस भी आपका 50 नंबर का है, ठीक है, क्लियर है। और तीसरा आता है एग्रीकल्चर, या हम कह सकते हैं एग्रीकल्चर में ये आपका जो सब्जेक्ट है मेंस का, उसमें 250 नंबर, यानी ढाई सौ पचास पचास, ठीक है, तो लगभग आपका साढ़े तीन सौ नंबर यहाँ से मिलने वाले हैं आपको, ठीक है, क्लियर है, समझिएगा आपको, ठीक। अब यहाँ पर 350 नंबर्स हैं, ठीक है, और ध्यान ये भी रखिएगा बच्चों कि ये तो आपका हो गया एग्जाम पैटर्न, ये पूरा सिलेक्शन प्रोसेस है। dho में इंटरव्यू होगा तो उसके नंबर जुड़ेंगे, इसमें इंटरव्यू नहीं होगा तो आपके नंबर अलग हिसाब से रहेंगे, क्लियर है। ये पूरा प्रोसीजर आपको फॉलो करना पड़ेगा, ठीक। इसके लिए प्रॉपर, यानी कि प्री के लिए तो 40 नंबर की जीके जीएस पढ़नी ही पड़ेगी, इस 40 नंबर में तो आपको सॉल्व करना ही पड़ना पड़ेगा, मैं इसके लिए करना पड़ेगा। और इस 40 में आपको पता है कि मैथ रीजनिंग, मैथ रीजनिंग ये भी थोड़ा बहुत आता है, मैथ आता है, रीजनिंग आता है। नॉर्मल जीके जीएस की बात करेंगे तो अपने हिस्ट्री ज्योग्राफी यहाँ से प्रश्न आते रहते हैं, लेकिन यहाँ अब आपको हिंदी में ऐसे भी लिखना पड़ेगा 500 वर्ड्स का। क्लियर हो गए बात बच्चों? ये रहा, तो दो सौ अड़सठ पोस्ट में ये डिवीजन पूरा किया गया है, ठीक है। माइनस मार्किंग भी है, वन बाई थ्री की माइनस मार्किंग भी इसमें रहने वाली है, ठीक है बच्चों, क्लियर हो गई बात। अच्छा, यहाँ तक कोई डाउट किसी का नहीं होगा मेरे हिसाब से। एक मिनट रुको, मैं एक मिनट, तो हमारा फेस नहीं लेता है, ठीक है, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। एक तो ये मेरा मोबाइल है ना, ये हमारे जैसा ही है, कहता नहीं खुलेंगे मालिक क्या कर लोगे, तो हम बताना पड़ता है भाई खुल जाओ, बात मान लो, ठीक है। अच्छा, इसके लिए हम 7 बजे एक सेशन भी कल लेके आ रहे हैं, जहां मैं आपको पूरी प्रोसीजर बताने वाला हूं कि इसको ऐसे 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 कंप्लीट करना है, ठीक है। अच्छा, इतना सब कुछ कंप्लीट करने के लिए, ठीक है, आपको प्रॉपर सोर्सेज फॉलो करने पड़ेंगे, प्रॉपर सोर्सेज से पढ़िए, ठीक है, आपकी प्रिपरेशन बेस्ट हो जाएगी। स्ट्रेटजी के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि कुछ चीज़ें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। फॉलो करने के लिए पहले तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ बैच, जो कि अति आवश्यक रहता है हमारी तरफ से, ठीक है। और सेकंड मैं आपको कुछ चीज़ें और भी रिकमेंड करूंगा, अगर आप पुस्तकों से पढ़ना चाहते हैं तो मैं पुस्तकें भी आपको रिकमेंड कर दूंगा, ठीक है, ध्यान रखिए। आपको अलग अलग सब्जेक्ट के लिए, ठीक है, मैं अगर बुक्स की बात करूं तो आपको अपने सब्जेक्ट को मजबूत करने के लिए बुक्स फॉलो करनी पड़ेगी, चाहे वो एस आर रेड्डी हो, रेड्डी रेड्डी हो, हॉर्टिकल्चर के लिए आप ग्लोस्टर्स हॉर्टिकल्चर पढ़ लीजिए, ठीक है, इंजीनियरिंग के लिए आपको इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की जो बुक आती है इरशाद अली, वो आपको पढ़ लेनी है, ठीक है, प्लांट ब्रीडिंग के लिए फुंदन सिंह की बुक पढ़ लेनी है, ये नॉर्मल बुक्स हो गया, ठीक है। दूसरी चीज़ पता क्या है, वो है हमारा बैच जो हमने स्टार्ट करना है 26 तारीख से। इस बैच की खासियत है कुछ, वो ये है कि जैसे आपको आपने adda247 आप डाउनलोड किया, जाते ही आपको UPPSC Agriculture सर्विस दिखेगा। ये आपका कंप्लीट प्री बैच है, प्री प्रीलिम्स बैच है बच्चों, ठीक है, प्रीलिम्स आपका सेम होने वाला है। और इस प्रीलिम्स बैच के प्राइस बहुत अफोर्डेबल रखे हुए हैं, 1 2 3 4 5 6 7 फैकल्टी आपको प्रीलिम्स पढ़ाएंगे, प्लस आपको 2 फैकल्टी और, यानी कि अभी जीके जीएस भी आपको मिलेगी और लाइव मिलेगी, सेकंड आपको मैथ्स भी मिलेगी, रीजनिंग, यानी कि आपको 7 और 3 10, टोटल 10 फैकल्टी पढ़ा जाने वाले हैं।
दस फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे इस बैच के अंदर, टेन फैकल्टीज, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में पढ़ाएंगे, नोट्स हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा मिलेंगे, टेलीग्राम ग्रुप मिलेगा, वहां आप प्रॉपर डिस्कस कर सकते हैं। वाई नंबर क्लिक करना, डिस्काउंट कोड आपको वाई छः सौ बारह ए अप्लाई करना है। अप्लाई करोगे चौबीस सौ छब्बीस सौ दिख रहा है आपको, करना क्या है, वाई छः सौ बारह ए अप्लाई करके क्वाइंस यूज कर लेना, तो चौबीस सौ रुपए का आपको पूरा बैच में एक्सेस प्राप्त हो जाएगा। समझिए मेरी बात को? तो ये बहुत प्रॉपर चीजें ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए अच्छी रहेगी, ठीक है। कल हम सात बजे भी आपके लिए आएंगे, तो कल आप बच्चों सात बजे आना, मैं प्रॉपर स्टडी डिस्कस करूंगा कल सात बजे। समझिए मेरी बात को? तो ये चौबीस सौ का बैच है, वाई छः सौ बारह ए लगाना, ठीक है।